नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Rajasthan, मैं हूं अम्बेश श्रीवास्तव और ये इनसाइड स्टोरी। देखिए, सात सीटों पर उपचुनाव है Rajasthan में, तारीखों का ऐलान हो चुका है। तेरह नवंबर को मतदान होंगे, तेईस नवंबर को नतीजे आएंगे। आ, लेकिन आ, अब BJP और कांग्रेस दो राष्ट्रीय पार्टियों के साथ साथ क्षेत्रीय दलों ने भी इस उपचुनाव में ताल ठोक रखी है और कुछ जगह जैसे खींवसर हो गया, चौरासी हो गया, इन दो जगह क्षेत्रीय दल जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं या कहें कांग्रेस BJP हैं, उनके लिए थोड़ी परेशानी बढ़ा रहे हैं। ये उन्होंने तेईस के विधानसभा में भी देखने को मिला और लगातार उनका वर्चस्व जो है क्षेत्रीय दलों का वो मजबूत होता जा रहा है। अब इस उपचुनाव में क्या कहाँ कांग्रेस और BJP के लिए खींवसर हो गया, चौरासी हो गया, सलूम्बर, ये तीन सीटें हैं जहां पर BJP के लिए या कांग्रेस के लिए जो क्षेत्रीय दल हैं वो ज़्यादा मजबूत दिखाई पड़ रहे हैं। आज इसी समीकरण को और इसके पीछे की जो कहानी है, जो इसकी इनसाइड स्टोरी है, वो समझेंगे कि आखिर ऐसा क्यों है, कैसे हो रहा है। तो हमारे senior executive producer Pushkar Chauhan sir हमारे साथ हैं, उन्हीं से बात करेंगे। सर, <coughs> rajkumar roat और हनुमान Beniwal लगातार जो क्षेत्रीय दल मजबूत हो रहे हैं और BJP और कांग्रेस के लिए, तो ये जो तीन सीटें हैं उपचुनाव के लिए, कैसे सर आ, समस्या खड़ी कर रहे हैं?
देखिए, एक बात जो आपने कही ना, परेशानी में तो डाल रखा है।
जी।
चौरासी में जो लीड थी सत्तर हजार की थी
जी,
और सलम्बुर में BJP कंफर्टेबली जीती थी। लेकिन वो कहते हैं ना कि समय के साथ पानी बहुत बह जाता है। वो दिसंबर 2023 था, ये नवंबर 13 में वोट पड़ेंगे।
नौ जी, तेरह नवंबर जी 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 जी।
13 नवंबर को 2024 में, करीबन 11 महीने। और अब देखिए, एक रिपोर्ट कार्ड भी आ रहा है सरकार की तरफ से। एक विपक्ष की एकता का क्या हुआ वो भी जनता देख रही है अगले पांच महीनों में।
जी।
ठीक। तीसरी बात कि सरकार में बैठे लोगों ने जिन दो सीटों की आपने बात करी, सलम्बर की बात करी, चौरासी की बात करी, वो आदिवासी बाहुल्य सीटें हैं और rajkumar roat एक कंफर्टेबली बढ़ रहे थे आगे।
चौरासी। जी।
लेकिन आपको मालूम है किस तरीके से चुनावी नतीजे आने के बाद rajkumar roat ने भले इंडिया का लिए खुलकर ना बोले हों, लेकिन BJP के कुछ मंत्री, कुछ नेता लगातार
सांसद उद, उदयपुर से सांसद
लगातार उनको निशाने पे ले रहे थे।
निशाने पर रखते हैं।
मदन दिलावर ने डीएनए टेस्ट की बात कर दी, कितना हंगामा हुआ, उसके बाद माफी मांगनी पड़ी। ये जो सारे मुद्दे हैं और किस तरीके से भील प्रदेश बनाने की मुहिम आपने देखा उठी, महाराष्ट्र में चुनाव है, BJP के लिए बड़ी दिक्कतें हैं। सपोर्ट करें तो वहां महाराष्ट्र में नुकसान, नहीं करें तो यहां की दो सीटों पे नुकसान।
जी।
तो केंद्रीय नेतृत्व ने इस पे चुप्पी साध ली। अब rajkumar roat चौरासी में तो उनकी सीट है, वहां से वो जीतेंगे। अच्छा, उन्होंने चौरासी में तो कंफर्म रखी, लेकिन सलूम्बर में उन्होंने कांग्रेस से अंदर खाने बात कर ली थी कि होना है गठबंधन कि नहीं होना है, उन्होंने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया था। वो ये, उन्होंने हनुमान Beniwal की तरीके से यहाँ वहाँ गाए नहीं कि हम हार जाएंगे कि जीत जाएंगे या हम हरा देंगे, वो लाइन में क्लियर था कि दिल्ली में हमारा गठबंधन है, दो सीटों पे चुनाव लड़ना है।
जी। और हमें दो सीटों पर चुनाव लड़ना है,
वो ना देवली उनियारा मांग रहे थे, ना कि दौसा मांग रहे थे, दुनिया का रायता नहीं फैलाया ना rajkumar roat ने, और उनको जिसको साथ लेना उससे उन्होंने बात कर रखी।
न दौसा को उन्होंने को जी। हम्म,
अब आप देखिए चौरासी भी कांग्रेस के पास बहुत टाइम से नहीं आई है, और सलूम्बर तो चार, चार चुनाव हो गए धीरे धीरे।
जी।
तो वहां पर rajkumar roat समझ गए थे ये देंगे हैं नहीं, बड़े ने, बड़े दल हैं, ये नखरे दिखाएंगे। BJP के साथ उनको जाना नहीं था, उन्होंने मजबूत तैयारी करी जून से लेके नवंबर के बीच में।
आ, अब सर एक, एक सवाल आया अभी, आप, आप मैं सॉरी बीच में टोक रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि rajkumar roat और कांग्रेस का गठबंधन इसलिए नहीं हुआ कि जो कांग्रेस ने अपने कैंडिडेट खड़े किए वो BJP का वोट काटें?
बिल्कुल मैं वही उसी लाइन पे आ रहा था।
तो ये, ये, ये बैक, बैक
ये, ये होता है पैक्ट, समझदारी होती है कि अच्छा कांग्रेस यहां ना लड़ती तो जाता सरेंडर कर दिया, छोटे और सीटों पे इफेक्ट पड़ जाता कि ये देखिए धीमे धीमे करके क्षेत्रीय दलों के प्रभाव में आ रहे हैं, जो पैरासाइट परजीवी नाम के से अब मोदी जी चुनावी रैलियों में कम से कम कांग्रेस के ऊपर अटैक करते हैं।
जी। हम्म,
इसीलिए उन्होंने कहा सलूम्बर में आप तैयारी कीजिए। और आप ये देखिए वहां पर बागी कौन हो रहा है सलूम्बर में कांग्रेस के लिए, जो अभी आ रहे हैं, और जो बागी होकर चुनाव लड़ी उनको टिकट दे दिया।
हम्म, जी।
ये यही राजनीति है जो सलूम्बर में, मतलब जो कहते हैं जब निधन हो जाता है तो एक सिंपैथी वेव मिलती है, वो वेव ना काम कर रही है, जबकि काम ये कर रहा है कि सलूम्बर में जाति समीकरण के साथ जो साठ हजार वोटों पे रुक गए थे, आज वो लंबी लड़ाई में आगे निकल गए।
जी सर।
देखिए अब जनता को वहां मालूम पड़ गया, जो भाजपा के साथ खड़ा है वो भाजपा को वोट देगा ही देगा। कांग्रेस को वोट देने वाला दो बार सोचेगा कि इनको मैं वोट क्यों देना, अभी ये तो जीत नहीं रहे।
जी।
इसलिए rajkumar roat ने चौरासी के साथ साथ यहां भी फांस लिया है सलमपुर में।
सलम्बर, सलम्बर में भी,
BJP की अपनी तैयारी है, BJP के लिए सलमपुर में भी विरोध झेलना पड़ रहा है उनको अपनों का।
जी।
इन दो सीटों या तीन सीटों पर क्या समीकरण है जो आप समझना चाह रहे हैं? कम से कम दो पे BJP ना पहले, एक पर ना पहले थी और ना अब है।
जी।
लड़ाई में BJP से जरूर है, अब देखना यही है कि सलमपुर बचा पाएंगे कि नहीं।
जी।
चौरासी में मुझे अभी तक कोई बड़ा बदलाव होता दिख नहीं रहा है।
जी, चौरासी में वही सलम्बर में, लेकिन खींवसर में मुझे
अब खींवसर में क्या हुआ, इसीलिए मैंने rajkumar roat की पूरी स्ट्रेटजी बताई।
जी।
और खींवसर को लेके जो आपका नजरिया रहता है वो हद तक मैं मानता हूं आप सही पढ़ रहे हैं खींवसर सीट को।
जी।
वहां पे उनका बड़बोलापन और सिर्फ जब बात आती है तो अपनी ही
वाह वाह जी।
परिवार से टिकट देते हैं। वही कहा ना ज्योति मिर्धा ने, पहले बाई फिर भाई फिर लुगाई, राजस्थानी में उन्होंने ठोक दिया उन्होंने।
लुगाई।
और आप क्या है बीच चुनाव ऐसा है ना, हनुमान बेनीवाल आज तो राजनीति कर नहीं रहे, उनको मालूम था कि कांग्रेस नहीं, आप खुद नहीं कहने जाते।
जी।
जब आप कहते हैं कहीं भी कहें कि हम हार सकते हैं तो फिर जनता समझ लेती है कि यार ये तो खुद ही डाउन पड़ रहे हैं।
मानना जी।
देखिए उनको अभी नागौर जिता के भेजा, खींवसर में उनको प्रॉब्लम आई थी, रेवंत राम डांगा ने बड़ी परेशानी खड़ी की उनके लिए।
टक्कर
इसीलिए अब यहां पर फिर वही बात आएगी कि कांग्रेस लंबे समय से नहीं है।
जी। जी।
जब कांग्रेस लंबे समय से नहीं है तो फिर समस्या यह है कि बेनीवाल फंसे हुए हैं। बेनीवाल ये समझाना चाह रहे हैं, वो anti Congress anti BJP vote अपने साथ लेना चाह रहे हैं कि जितना BJP का विरोधी वोट है वो सब उनको मिल जाए। लेकिन कांग्रेस ने जो एक रणनीति वहां अपनाई कि अगर चार साल से नहीं, चार बार से नहीं जीते हैं तो हम लड़ेंगे, हार या जीत कुछ भी हो। वहां BJP अपर है, मैं ये साफ कह सकता हूं, जो मैं समझ पा रहा हूं। और जो अब दस बारह दिन का चुनाव बचा है, अभी तो त्योहार है, फिर उसके बाद एक हफ्ते का आप समझ लीजिए केवल चुनाव प्रचार बचा है, उसमें अब क्या होता है क्या नहीं होता है, लेकिन बेनीवाल को बड़ी मुश्किल आने वाली है।
जी सर। हम्म। मुश्किल कांग्रेस ने कर दी वहां पे या
अब कांग्रेस ने की या उन्होंने अपने आप ले ली।
हाँ, मतलब शुरुआत तो वही उन्होंने, मैं देख
अब देखिए कांग्रेस ने ये क्यों पाला, सरकार पे कोई फर्क पड़ना नहीं था, सरकार पे फर्क पड़ नहीं रहा था।
जी।
इन लोगों को देखे ये लोग जीतते तो ये कल को ज्यादा डिमांड करते।
जी।
अब अगर राउत की सीट भी फंस गई, देखिए मैं एक एनालिसिस आपको साफ बताऊं, जो आप आम जनमानस से पूछेंगे कहेंगे उपचुनाव का मतलब है सरकार चुनाव जीतती है, आप अभी उसका तर्क देंगे कि BJP ऐसा नहीं कर पाती है Rajasthan में, लेकिन रिकॉर्ड बनते ही टूटने के लिए इस बार शायद वही चीज है।
Rajasthan जी सर। जी सर।
तो इन तीनों सीट पे rajkumar roat तो लड़ाई दे रहे हैं राष्ट्रीय दलों को और अपनी मजबूत पहचान दिखा रहे हैं, लेकिन बेनीवाल जो मुझे लग रहा है वो थोड़ा-थोड़ा किरोड़ी किरोड़ीलाल मीणा की लाइन पे चल रही है। आज ये आज विरोध कर रहे हैं कांग्रेस का, अरे कांग्रेस कैसे जीतती, ये है वो है, फिर कल कह रहे हैं नहीं कांग्रेस है तभी हम जीत रहे हैं। तो फिर जब आप ज्यादा बातें करेंगे, राजनीति में ज्यादा बोलने वाला ज्यादा दिन नहीं चलता।
जी।
और शायद वो ये चुनाव आ रहा है जो अब तक का सबसे टफेस्ट चुनाव हनुमान Beniwal लड़ेंगे।
हाँ, बनवान बनेगा। मुझे लगता है सर जिस तरीके से उन्होंने 2018 में एक ताल ठोकी थी कि भाई वो तीसरे दल के रूप में उभरेंगे,
देखिए, आप हमेशा अम्बेश इस तीसरे मोर्चे की बात करते हैं। इस देश में समझ लीजिए जब तक कांग्रेस और BJP है तब तक तीसरे मोर्चे जैसी कोई चीज नहीं हो सकती।
<laughs> वो Rajasthan में भी लागू होती मुझे।
नहीं, कहीं भी लागू, पूरे देश में तीसरा मोर्चा नहीं बन सकता है जब तक ये दोनों दल मेजर चंक लेते हैं।
जी।
कांग्रेस निन्यानवे हटा दीजिए, बना लेगी क्या? सब मिल जाए 543 में, भाजपा और कांग्रेस बाहर खड़ी हो जाए, कोई सरकार बना सकता है? बताइए मुझे, नहीं बना सकता ना। यही कांग्रेस डेढ़ सौ हो जाए और BJP दो, दो सौ चालीस हो जाए या दो सौ तीस रह जाए या डेढ़ सौ रह जाए, तब भी नहीं सरकार बनेगी।
जी सर।
सरकार विद BJP, विदाउट BJP या विद कांग्रेस या विदाउट कांग्रेस, किसी एक का आप देख लीजिए, छियानवे में कहते हैं तीसरे मोर्चे की सरकार बनी, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, कोई तीसरे मोर्चे की सरकार नहीं थी, कांग्रेस को बाहर समर्थन दे रही थी।
विद कांग्रेस
जब आप कांग्रेस के खिलाफ लड़के आए तो फिर आप कांग्रेस से कैसे समर्थन ले सकते?
जी।
तो इसलिए ये तीसरे मोर्चे ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ, कुछ सीटों पे माहौल बन जाता है कि दोनों राष्ट्रीय पार्टियों से लोग नाराज होते हैं तो तीसरी तरफ देख लेते हैं, तो उसको कहते हैं ये तीसरा मोर्चा है।
हम्म। वो नहीं, वही मैंने कहा 2018 में आप तीसरा मोर्चा बन के आए, तीन सीटें पाए, तेईस में आपकी एक सीट रह गई।
ऐसा कुछ नहीं। फायदा वो 120 है, वो इकहत्तर है, उनको जरूरत ही नहीं है, जाइए आप लेकर।
वही जरूर। तो चलिए, ये है चौरासी सलुम्बर और खींवसर की इंसाइट की कहानी। अब बाकी तो जनता जनार्दन वहाँ तय करेगी तेरह तेरह नवंबर को कि कौन कौन तेईस को नतीजे सामने होंगे कि कौन भाई उनका जिला विधानसभा संभालेगा।
और तेईस को नतीजे सामने होंगे। तब मैं आप अपने दर्शकों को बता दूं क्योंकि अम्बेश के साथ डेली शो करना है, तेईस को अगर इन तीनों सीटों पर कुछ ऊपर नीचे होता है तो आज का शो ये जरूर याद दिलाएंगे। लेकिन अभी बीच में पंद्रह दिन है, कहाँ चुनाव जाएगा कहाँ रुकेगा ये देखने वाली बात होगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, देखते रहिए TV9 Rajasthan और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।